अलग से हाथ मार।
Saru Maru मठ परिसर के सम्मिलित क्षेत्र पानगुड़ारिया जिला सीहोर का स्थल प्राचीन काल में बहुत महत्वपूर्ण था और यह बौद्ध गतिविधियों के केंद्र में से एक था। इस स्थल पर भिक्षुओं के लिए कई स्तूप और प्राकृतिक गुफाएं हैं। मुख्य गुफा में अशोक के दो शिलालेख मिले हैं। ये शिलालेख गद्य में लिखा है और इसकी भाषा प्राकृत है। शिलालेख की लिपि दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व की है, क्योंकि यह एक भिक्षुणी संघरक्षित के उपहारों को दर्ज करता है। ये छत्र पुष्य द्वारा उपहार में दिया गया था।
कृपया स्मारक के उन हिस्सों के
स्मारक सूर्योदय से सूर्यास्त तक खुला रहेगा। सांस्कृतिक विरासत की सुरक्षा करना हम सबका नैतिक कर्तव्य है। चलो भैया आओ, सांस्कृतिक सांस्कृतिक विरासत का संरक्षण करके आते हैं। तो दोस्तों अभी हम आ चुके हैं सीहोर जिले में saru maru बौद्ध स्थल पर, जहां पर बौद्ध से संबंधित स्तूप बने हुए हैं और यहाँ गुफाएं भी हैं। एक गुफा नीचे है छोटी, एक बड़ी गुफा ऊपर है जहाँ लगभग एक हजार लोग एक साथ खड़े हो सकते हैं। यदि वो गुफा खुली होगी तो आपको उसके दर्शन कराए जाएंगे। वैसे सलकनपुर मंदिर से दो ढाई किलोमीटर की दूरी पर ये पूरा का पूरा स्तूप बना हुआ है। तो सौरभ, कैसा महसूस कर रहे हैं आप यहाँ पर आकर? क्या आपको भी मोक्ष मिल चुका है? क्या आप भी संसार के इस माया जाल से वैराग्य को प्राप्त करना चाहते हैं?
निर्वाण की प्राप्ति हो रही थोड़ी देर में।
निर्वाण की प्राप्ति हो रही तुम्हें। चाय पीना तो सीख लो पहले तुम, फिर निर्वाण मिलेगा तुम्हें।
बाहु बाहु बाहुबली।
कर्नाटक श्रवण बोला।
तो ये है saru maru का बौद्ध स्थल जो काफी प्राचीन है और यहाँ पर आज हम आपको बताएंगे गुफाएं saru maru बौद्ध स्थल की। तो काफी गर्मी है भाई, ह्यूमिडिटी हो रही, पानी दे दो मुझे पानी। ये गुफाएं हैं लो, यहाँ पर देखो सौरभ, यहाँ पर तुम्हें मिलेगा लिपियों में लिखा हुआ।
इधर लिखा किधर?
ये देखो, ये लिखा है, मिला?
अब देखा।
ये प्राकृत में लिखा हुआ है। ये होती है प्राकृत भाषा, जो बौद्ध धर्म की प्रमुख भाषा मानी जाती है। लगभग सभी बौद्ध साहित्य इसी भाषा में लिखे गए हैं। ये गुफा, एक गुफा इसके ऊपर भी है जिसे हम विजिट करेंगे मे बी।
ये भी लिखा कुछ।
तो ये गुफा जो है, गुफाओं के ऊपर अब जो लिखा है, यदि ये एक प्रकार से अभिलेख है, दैट इज कॉल्ड इंस्क्रिप्शन, और ये गुफा पर लिखा हुआ है इसलिए इसको गुहा लेख कहते हैं। In English it means cavitation. तो चलिए, ये जो है saru maru पनगुड़ारिया अभिलेख है जो आपने पढ़ा होगा वनडे एग्जाम पीएससी यूपीएससी की तैयारी के दौरान। और
हम लोग यहाँ घुस सकते हैं।
यहाँ प्रवेश निषेध नहीं है क्योंकि यहाँ पर सांप बिच्छू हो सकते हैं। इट माइट बी पॉसिबल. काफ़ी गहरी गुफा है भाई साहब, अंदर तो नहीं जाएंगे क्योंकि हम बियर ग्रिल्स नहीं हैं। बाकी थोड़ा आसपास देखते जाना भाई लोग, पहाड़ी जंगली इलाका है, जानवर भी हो सकते हैं, कोई है भी नहीं अपन को बचाने के लिए। आपने किसी भी ऐतिहासिक प्लेस के आसपास इस प्रकार से एक सर्कल देखा होगा और उसमें ये पहिया देखा होगा। जिन लोगों को नहीं पता इसका उपयोग क्या होता है मैं बता देता हूँ। देखो, ये बहुत प्राचीन संरचनाएं हैं और ये बहुत ज़्यादा विनाश हो जाता है इनका समय के साथ। तो जब इनको सरकार दोबारा से पुनर्जीवित करने का प्रयास करती है, रिकंस्ट्रक्शन करती है, तो इनमें बेसिकली पुराने ही तरीके से पत्थरों को पीसकर चूना मिलाकर उसमें मिलाकर जॉइंट करके पत्थर के ऊपर पत्थर रखा जाता है। तो पत्थर को पीसने के लिए भी प्राचीन पद्धति का ही प्रयोग करता है। आज भी हम ये बनाया जाता है, ये प्राचीन नहीं है यहाँ पर, ये बाद में बनाया गया है अभी रिसेंटली। आप किसी भी किले के आसपास जाओ, कहीं भी जाओ, आपको ये दिखेगा। इसका सीधा सा काम होता है कि इस सर्कल को यहाँ पर, अब ये काफ़ी पहले बना था तो ये ख़त्म हो गया ये भी, तो इस सर्कल को, इस पहिए को यहाँ से घुमाया जाता है और इसको घुमाते घुमाते यहाँ से इसमें पीछे जाते हैं पत्थर और उनमें चूना मिलाकर फिर ये जो हमने ऊपर स्तूप देखे हैं इनको जॉइंट को जोड़ा जाता है। चलिए, तो saru maru केव्स हमने देख लिया है और आज के ब्लॉग में इतना ही दोस्तों। सब लोग सब फॉलो वगैरह करो, सब्सक्राइब करो ज़रूर, वरना सब्सक्राइब करना मत भूलना। और अब हम लोग निकल रहे हैं।